आपको क्रिएट करना है। क्रिएट योर माइंड मैप कि आपके दिमाग में सब चीज क्लियर होना चाहिए कि ये चैप्टर में ये टॉपिक है, ये टॉपिक में ये क्वेश्चंस थे और मैंने उसको लर्न किया है कि नहीं, ये चैप्टर में ये क्वेश्चंस थे, ये सब है, मैथ्स में ये टाइप के एग्जांपल्स पूछेंगे, इसके ये फॉर्मूला होते हैं, इसके ये फॉर्मूला होते हैं। हर चीज आपके माइंड में एकदम बोलते हैं ना माइंड मैप क्लियर होना चाहिए। अगर आपका क्लियर नहीं है तो जरूर से आपके एग्जाम में कंफ्यूजन क्रिएट होगा और आप लोग आंसर नहीं लिख पाओगे। ये मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। और अगर आपने सब पहले ही क्लियर कर लिया है ना दोस्तों, कोई नहीं रोक पाएगा आपको टॉप करने से, इतनी मेरी गारंटी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, ये सब होने के बाद अब होता क्या है कि हमारी दिमाग की एक कैपेबिलिटी होती है कि हम चीजें भूलना शुरू करते हैं। आप कितना भी टैलेंटेड क्यों ना हो दोस्तों, एक बार आपने जो चीज पढ़ा है अगर आप उसको दोबारा प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कुछ समय के बाद, कुछ दिनों के बाद जो है भूलने लगते हो। तो जैसे आप भूलने लगोगे तो उसके लिए बेस्ट सॉल्यूशन क्या है, उसको दोबारा से रिवाइज करो, प्रैक्टिस करो। लेकिन सबसे बेस्ट तरीका जो मुझे, मैंने अपने लाइफ में जो फॉलो किया था दोस्तों, वो है discuss it with your friends, explain it to your friends. मतलब आपका एक फ्रेंड सर्कल क्रिएट करो। ऐसा फ्रेंड सर्कल होना चाहिए जो टाइम पास ना करे, ऐसा होना चाहिए कि जो लिटरली पढ़ाई के टाइम एटलीस्ट पढ़ाई करो। मैं कभी गेम के खिलाफ नहीं हूं, आप गेम्स खेलो, जो करना है खेलो, लेकिन यार एटलीस्ट एक घंटा दिन में टाइम निकाल के वो ग्रुप डिस्कशन किया करो कि यार तूने क्या पढ़ा। हो सकता है उसने जो चीज पढ़ा होगा वो आपने नहीं पढ़ा होगा, तो वो म्यूचुअल शेयरिंग हो जाएगा कि यार उसने कुछ टॉपिक आपको एक्सप्लेन कर दिया, आपने कुछ टॉपिक एक्सप्लेन कर दिया। कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ टॉपिक्स हमें हार्ड लगते हैं लेकिन सामने वाले को बहुत ईजी लग जाता है, तो वो इस तरीके से हमें एक्सप्लेन कर देगा कि हमको समझ में आ जाता है, हम उस तरीके से उसको एक्सप्लेन कर देंगे तो हमें समझ में आ जाता है। तो हम जब डिस्कस करते हैं इस प्रकार से तो हर चीज क्लियर हो जाता है और इससे आपका रिविजन भी हो जाता है। तो ये चीज जरूर करना, try to do group studies, group discussion या फिर ग्रुप स्टडीज बोलो, ये करोगे तो आपका बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। And last but not the least कि आपको ये सब करने के बाद खुद का ही कुछ ना कुछ क्वेश्चंस को लेके प्रैक्टिस करना है, या फिर कोई ऑनलाइन टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, या फिर आपके क्लासेस या फिर स्कूल्स में जब टेस्ट करवाएंगे तो उस चीज को अटेंड करो और देखो कि हमने जो प्रिपेयर किया उससे आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं और उसके हिसाब से आप कितना प्रिपेयर्ड हो ऑलरेडी। ठीक है, तो यही था दोस्तों मेरा कुछ स्ट्रैटेजी और कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और पॉइंट्स जो मैंने अपने लाइफ में फॉलो किया था और मुझे लगता है दोस्तों कि आप लोग के साथ भी शेयर करना चाहिए। That's why I have share to you. तो जो टॉपिक था हमारा कि कैसे हम चैप्टर को लर्न कर सकते हैं, तो ये जितने चीज़ें मैंने अपने लाइफ में जो फॉलो किया सभी चीज़ मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। तो ये आप लोग अपने लाइफ में भी इंप्लीमेंट करो। आप थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो, अपनी मर्जी के हिसाब से, अपने हिसाब से, आपका टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से हर चीज़ आप करो। बस मेरा काम था बताना, आप लोग अगर फॉलो करते हो तो बहुत ही अच्छी बात होगी और अच्छे मार्क्स लेके आओगे तो ये तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यही था हमारा आज का video. Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं कि ये जो भी टॉपिक्स आप अगर फॉलो करोगे अपने लाइफ में और आपको अगर हेल्प करेगी और अच्छा मार्क्स आप लेके आ पा रहे हो या फिर इंप्रूव कर पा रहे हो तो ये मेरे लिए सबसे खुशी की बात होगी। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है दोस्तों प्लीज हमें बताना, कमेंट करके अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सारे जितने भी स्टूडेंट्स वाले फ्रेंड है, ठीक है ना, ऐसा नहीं बोलूंगा कि जो पढ़ चुके हैं, जो जितने भी स्टूडेंट्स है आपके फ्रेंड्स है सबको शेयर कर देना, रिलेटिव्स को शेयर कर देना ताकि उन तक भी वीडियो पहुंच जाए। ठीक है, तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए thank you and good bye.